बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Dining Hour. आज मैं आपसे अपना मोस्ट फेवरेट chane ki Daal Ka Halwa share कर रही हूँ। ये देखें कितना दानेदार है। अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो लाल सब्सक्राइब को क्लिक कर दें, साथ में ये जो बेल का आइकॉन है इसको क्लिक कर दें। इसको क्लिक करने से आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की recipe को स्टार्ट करते हैं। चने की दाल इसमें एक कप की मिकदार में ली है और ये एक पाव से थोड़ी कम है, यानी कि 200 ग्राम के आसपास है। चार पांच पानियों में अच्छी तरह से इसे धो लेंगे। अच्छी तरह से धोने के बाद इसका पानी गिरा देना है। दूध इसमें 500 एम एल या आधा लीटर की मिकदार में जाएगा। दाल को हम दूध में भिगोएंगे, सो ठंडा दूध बिल्कुल भी इसमें इस्तेमाल नहीं होगा। जैसे ही दूध में उबाल आएगा हीट को ऑफ कर देंगे और गर्मा गर्म उबलते हुए दूध को दाल में डाल देंगे। इससे दाल बहुत ही सॉफ्ट होगी। दाल को इसी तरह दूध में भिगोए हुए 10 से 12 घंटे के लिए रहने देंगे। 10 से 12 घंटे में दाल काफ़ी हद तक फूल गई है, लेकिन देखिए काफ़ी दूध का लिक्विड भी अभी है। इसी में इंशाल्लाह पेस्ट बन जाएगा। इसकी ताकत और अफादियत में इजाफे के लिए 4 खाने वाले चम्मच सूजी शामिल करेंगे और 2 मिनट तक लाजमी इसे ब्लेंड कर लेंगे। ये देखिए कितना ज़बरदस्त इसका पेस्ट बन गया है। तकरीबन 1 घंटे तक इसको रेस्ट देंगे, इससे सूजी मज़ीद फूल जाएगी। ऑयल को 2 मिनट तक मीडियम लो हीट पे गर्म कर लेंगे। मैं आपको बैटर दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से गाढ़ा हो गया है। चूल्हे की आंच को बिल्कुल लो कर देंगे और जिस तरह भल्ले फ्राई करते हैं ना, इस तरह से इन्हें फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल लो हीट की वजह से ये अंदर से भी अच्छी तरह से सिक जाएंगे, यानी इसका कोई हिस्सा ऐसा नहीं होगा जो कच्चा हो। लो हीट पे फ्राई होते तकरीबन 7 से 8 मिनट हो चुके हैं। इसे इस तरह से अच्छी तरह से प्रेस करेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। ये देखिए प्रेस करते हुए अगर किसी में इस तरह से महसूस हो यानी इसके अंदर कच्चापन है, दोबारा से इसे फ्राई कर लें और जो अच्छी तरह से सिक्के में उसे निकाल लें। इसमें क्योंकि दूध डला हुआ है, आप छोटे छोटे से पैनकेक भी नहीं कह सकते हैं, इसी तरह इसे चने की दाल के भल्ले भी कह सकते हैं। इस तरह से सबके हमने छोटे छोटे से भल्ले बना लिए हैं। ये चॉपर मशीन में अच्छा सा पीस लेंगे। चॉपर मशीन की तरह ब्लेंडिंग जग में भी अच्छी तरह से आप इसे पीस सकते हैं। Niyaz Ladoo की recipe में मैंने इसी तरह से ब्लेंडिंग जग में उसे बिल्कुल मैश कर लिया था। सेकंड बैच को भी इसी तरह से पीस लेंगे। हीट को बिल्कुल लो रखा है, तकरीबन 40 सेकंड्स तक इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। छिलके समेत इलायची की बहुत ज़बरदस्त कमाल की खुशबू होती है। छिलके समेत इलायची को पीस लिया है। वही ऑयल जिसमें हमने चने की दाल के भल्लों को फ्राई किया था, उसमें से 4 खाने वाले चम्मच ऑयल ले लेंगे। इलायची पाउडर को शामिल कर देंगे। इसमें पिसे हुए भल्लों को शामिल कर देंगे।
चूल्हे की आंच को लो ही रखेंगे। एक दफ़ा मिक्सअप कर लेते हैं। ये दस खाने वाले चम्मच है। कोई भी कप जिससे आप मैयर कर रहे हैं, थोड़ी सी चीनी उससे कम रख लीजिएगा। चीनी को भी शामिल कर देते हैं। बिल्कुल लो आंच पे इसकी भुनाई करते जाएंगे, इससे चीनी भी पिघल जाएगी और बकाया जो भुनाई है वो भी कंप्लीट हो जाएगी। इसके साथ ही ड्राई फ्रूट्स को भी इसमें शामिल कर देंगे। आपको जो भी अच्छा लगे ड्राई फ्रूट इसमें शामिल कर दें। इंशाल्लाह बहुत ही दानेदार और भुरभुरा सा हलवा बनेगा। और सबसे अच्छी बात, इसमें चने की दाल की हल्की सी भी स्मेल नहीं आएगी। ये मेरा मोस्ट फेवरेट हलवा है। जैसी चीनी पिघलने लग जाएगी, ये देखें इस तरह से जुड़ा जुड़ा सा महसूस होगा, वही स्टेज होगी, हम हीट को ऑफ कर देंगे। ये देखिए कितना दानेदार है। मुझे उम्मीद है आपका भी ये मोस्ट फेवरेट हलवा बन जाएगा। इसके साथ ही जनाब, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दें।
बेल आइकन प्रेस करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद आपको मेरी नई अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो हमें याद रखें, वीडियो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।